भारत गेहूं के उत्पादन में दुनिया के शीर्ष देशों में शुमार है, जो दुनिया के देशों को गेहूं का निर्यात करता है। लेकिन बीते रबी सीजन में भीषण गर्मी की वजह से गेहूं की फसल पर असर पड़ा था। नतीजन गेहूं का उत्पादन कम हुआ। ऐसे में केंद्र सरकार ने 13 मई को गेहूं के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया था। केंद्र सरकार ने गेहूं की घरेलू जरूरतों को पूरा करने के लिए निर्यात पर प्रतिबंध लगाया था। उम्मीद की जा रही थी कि केंद्र सरकार के इस फैसले से गेहूं के दाम स्थिर होंगे, लेकिन उम्मीद से इतर निर्यात पर प्रतिबंध के बाद भी देश में गेहूं के दाम नई ऊंचाइयों पर नजर आ रहे हैं। आलम यह है कि देश की प्रमुख मंडियों में ही MSP से 19% दाम में गेहूं का कारोबार हो रहा है। निर्यात पर प्रतिबंध के बावजूद गेहूं के दामों में बढ़ोतरी को लेकर मीडिया की माने तो इसके मुताबिक मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मंडियों में से एक सीहोर में गेहूं की कीमतें मौजूदा समय में 2400 रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गई हैं, जबकि राजस्थान की चित्तौड़गढ़ मंडी में गेहूं की कीमतें 2300 रुपये प्रति क्विंटल के आसपास हैं। असल में बीते रबी सीजन के लिए केंद्र सरकार ने गेहूं का MSP 2015 रुपये प्रति क्विंटल तय किया था। इस तरह गेहूं के दामों में यह बढ़ोतरी MSP से लगभग 14 से 19% तक है। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक मौजूदा समय में दिल्ली में आटा मिल मालिक करीब 2350 से 2400 रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से गेहूं खरीद रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक गेहूं की कीमतों में बढ़ोतरी मई के मध्य में सरकार द्वारा गेहूं के निर्यात पर प्रतिबंध लगाने और सूजी और आटा मैदा सहित गेहूं से बने सभी प्रकार के आटे पर हाल ही में लगाए गए निर्यात प्रतिबंधों के बावजूद है। और वहीं मिली जानकारी के मुताबिक त्योहारी सीजन की वजह से कीमतों में यह बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। माना जा रहा है कि आने वाले समय में त्योहारी सीजन के करीब आते आते गेहूं के दामों में और बढ़ोतरी हो सकती है। गुजरात आटा मिलर्स की माने तो उनके हिसाब से अप्रैल में ताज़ा गेहूं की फसल आने तक गेहूं की कीमतें अधिक रहने की संभावना है, क्योंकि कई व्यापारी जिनके पास अभी भी स्टॉक है ने ज़्यादातर मध्य प्रदेश में 2500 रुपये प्रति क्विंटल पर गेहूं खरीदने का खर्च उठाया हुआ है। ऐसे में व्यापारी उम्मीद कर रहे हैं कि जब गेहूं की कीमतें बढ़ेंगी तभी वे माल को मार्केट में निकालेंगे। तो माना यह जा रहा है कि आने वाले समय में गेहूं की कीमतें बढ़ सकती हैं। Bureau report, Market Times TV.